नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 27 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अधिकारी बनने के लिए प्रयासरत हैं और ये जानना चाहते हैं कि ये क्या ये उच्च अधिकारी बन पाएंगे, क्या इनका UPSC हो सकता है, क्या ये IAS ips जैसे प्रतिष्ठित नौकरी को प्राप्त कर पाएंगे। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके सारे ही डाउट्स को clear करूंगा। जो भी व्यक्ति अपनी ज़िंदगी पर सफल होना चाहते हैं, बड़े नौकरी की तरफ अपनी निगाहें गाड़ के बैठे हुए हैं कि मुझे वही नौकरी प्राप्त करनी है, मुझे उतना सम्मान को पाना है, मुझे IAS बनना है, मुझे ips बनना है, मुझे irs बनना है, मुझे ies बनना है, उन सभी के लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण है। जो भी व्यक्ति इस प्रकार के ख्वाब को लेकर चलते हैं तो इन जॉब में भाग्य का भी बड़ा महत्वपूर्ण रोल होता है, क्योंकि 30-30 लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं, बहुत ज़्यादा लोग फॉर्म भरते हैं और सीट हजारों में रहता है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो मेहनत के साथ साथ भाग्य की भी आवश्यकता होती है। तो जितने मैंने IAS ips लोगों का हाथ देखा है, उन सभी के हाथ पर जो अवस्थाएं हैं, अगर वो अवस्थाएं आपके हाथ पर अवस्थित होंगी तो आप डेफिनेट रूप से UPSC जैसे एकदम टफ एग्जाम को निकाल पाओगे। तो उसके लिए क्या देखना चाहिए, हाथ पर palmistry कैसे महत्वपूर्ण है उन चीज़ों के लिए, कैसे आपको ये मोटिवेट कर सकती है, कैसे आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट अप कर सकती है, आज के वीडियो के माध्यम से आपको पता चलेगा। और आज आप चीज़ों को बहुत गहराई के साथ समझ पाएंगे। तो जो भी एस्पिरेंट्स UPSC के लिए प्रयासरत हैं और अपने palmistry के माध्यम से अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस को पाना चाहते हैं कि उनके हाथ पर योग, अच्छे योग हैं, वो सही डायरेक्शन में कार्य कर रहे हैं, तो आज की वीडियो उनके लिए वरदान से कम नहीं है। क्योंकि ये व्यक्ति अभी 27 वर्ष के, महज 27 वर्ष की इनकी आयु है और अभी इन्होंने प्रिपरेशन स्टार्ट किया है कुछ दिन पहले। और मैंने इनको कहा कि आपकी हथेली पर IAS ips बनने के योग है और अगर आपने मेहनत किया, देखो एक तो होगी प्राइमरी मैटर आपके भाग्य की बात, अब दूसरी होती है कि आपको इच्छा है कि नहीं। मान लिया जाए ऐसा कोई जरूरी नहीं है जो व्यक्ति UPSC करते हैं वो व्यक्ति कोई व्यापार नहीं कर सकते, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, लेकिन उनका इच्छा UPSC की तरफ रहता है। लेकिन अगर वो व्यक्ति व्यापार भी करते तो उतना ही सफल होते, क्योंकि भाग्य और ज्ञान तो एक ही चीज है, वो किसी भी सेक्टर में आपको धन तो देता ही है, सम्मान तो देता ही है, लेकिन इनकी अपनी इच्छा है, जुनून है इनके अंदर UPSC करने का। तो देखो भाग्यशाली आप हैं नो डाउट, लेकिन दूसरी बात का ध्यान रखना है कि आपको मेहनत इतना करना है कि आपका सारा एनर्जी पढ़ाई में ही वेस्ट हो जाए। जितना दम है उतना दम से मेहनत करो, क्योंकि कंपटीशन है, मे बी आपके जैसे भाग्य वाले बहुत लोग होंगे, लेकिन आपको जब मैंने कहा है कि आपका UPSC होगा, क्यों होगा वो मैं आगे बताऊंगा, तो आपको मेहनत करके इसको सही भी साबित करना है। तो बिना किसी प्रकार के समय को बर्बाद किए इनके हाथ पर देखते हैं कि ऐसी कौन सी अवस्था थी, और जो भी बच्चे अपने ज़िंदगी पर सफल होना चाहते हैं, UPSC करना चाहते हैं, अपनी अपनी हथेली खोल लीजिए, देखिए कि उनके हाथ पर ऐसी अवस्था है या इससे अच्छी अवस्था होगी तो उनको सफलता मिलनी तय है। ये मेरे से स्टाम्प पेपर पर साइन करा के रख लो आप। लेकिन सेकेंडरी बात यह है कि आपको भी प्रयास करना है जान लगा के, जितना ताकत है आपके अंदर वो लगा के आपको मेहनत करना होगा। चलिए जी देखते हैं। सबसे पहले तो दिख रही है भाग्य रेखा। मैं भाग्य रेखा को ना बड़ा महत्व देता हूं, क्योंकि जितने लोगों का मैंने, जितने बड़े लोगों का, वरिष्ठ अधिकारी गण का, बड़े जनप्रतिनिधि का हाथ देखा है, सबके हाथ पर मुझे अद्भुत भाग्य रेखा दिखी है। और इनके हाथ पर भी जो है ना, मतलब अद्भुत भाग्य रेखा, एकदम कमाल, क्या बेमिसाल भाग्य रेखा है। छत्तीस के बाद तो मतलब एक और भाग्य रेखा इनके हाथ पर आ गई, मतलब भाग्य तो आप लेके आए हैं ईश्वर से। ये बहुत जबरदस्त भाग्य रेखा, यहां से भी देखो बहुत खतरनाक भाग्य रेखा जो कि जिंदगी पर सुख को दर्शा रही है। आगे भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस है जो कि बेहद शानदार है। तो सबसे पहले चीज तो भाग्य रेखा ने कर दिया इनके कंसेप्ट, मेरे कंसेप्ट को पूरा, कि भाग्य रेखा हो तो जातक कुछ भी कर सकते हैं, जातक कहीं भी अपना हाथ लगा सकते हैं और सक्सेस को पा सकते हैं। लेकिन केवल भाग्य रेखा से तो आपकी जिंदगी चलेगी नहीं। भाग्य रेखा तो आपको भाग्य दे दिया, कभी भूखे नहीं मरोगे। अगर प्रयास करोगे तो बहुत सफल होगे, लेकिन प्रयास करने के लिए जुनून तो आपको सूर्य रेखा देता है। प्रयास करने के लिए आपको टैलेंट तो सूर्य रेखा प्रदान करता है। प्रयास करने के लिए डेडिकेशन तो आपको सूर्य रेखा देता है। सूर्य अपने समान चमकने वाली स्थिति को दर्शाता है। अगर किसी व्यक्ति का सूर्य प्रबल होता है तो उनको चमकना होता है, तो वो डेडिकेशन वहीं से आता है, खुद से उनको डेडिकेशन मिलता है। तो सूर्य रेखा इनकी बहुत जबरदस्त है, एक्सट्रीम है। तो ऐसे व्यक्ति को किसी और से डेडिकेशन की आवश्यकता नहीं है, खुद से मोटिवेट होते हैं क्योंकि उनको खुद लाइफ में बड़ा कार्य करना है। और जो व्यक्ति खुद से मोटिवेट होते हैं वो व्यक्ति जिंदगी पर कुछ भी कर सकते हैं। एक से ज्यादा सूर्य रेखा आपके हाथ पर है, ये भी देखो बहुत जबरदस्त, मतलब ये सूर्य रेखा देख के ना बस एक ही बात दिल से निकल रहा है, वाह खतरनाक जबरदस्त सूर्य रेखा है। ये सूर्य रेखा इंडिकेट करती है लाइफ में तरक्की, लाइफ में कामयाबी, और कामयाबी तय है। अगर आपने प्रयास किया, कुछ नेगेटिविटी भी आपके हाथ पर है, अगर उसको ध्यान में ना रख के आपने प्रयास किया तो जिंदगी पर सफलता तय है। UPSC क्यों नहीं होगा, होता तो व्यक्तियों से ही है ना, होता तो बच्चों से ही है ना, तो UPSC क्यों नहीं होगा? ना होने की तो बात ही नहीं है, होने की बात है और होगा इस केस में।
तो यह देख लो यहाँ पर आगे और विचार करता हूँ। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यूपीएससी करने के लिए तीन चीज़ों का सहयोग होना बहुत जरूरी है। बुध रेखा थोड़ी कम कंपलसरी होती है, सूर्य रेखा, भाग्य रेखा और आपकी जीवन रेखा पर प्रगति के योग, मतलब जितनी बड़ी प्रगति के योग हो, ये देखो प्रोग्रेस लाइन, ये भी देखो प्रोग्रेस लाइन, ये भी प्रोग्रेस लाइन, मतलब उसके बाद लाइफ लाइन कितनी स्मूथ, मतलब ये जो पीरियड होगा ना आपके लिए बहुत लाभकारी होगा, आपको सफलता जरूर मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी। आप यूपीएससी के लिए लग जाओ, पहला चीज। सेकंड वन बात है कि एग्जाम देते रहो, स्टेट पीसीएस वगैरह का भी एग्जाम दो, जो भी एग्जाम आए उसको दो, आप अधिकारी जरूर बनोगे। एग्जाम देने के बाद कोई जॉब सिक्योर कर लोगे, उसके बाद भी अधिकारी बनने के चांसेस होंगे, क्योंकि सत्ताईस वर्ष की आयु हो गई है, कोई अर्निंग होना चाहिए, तो जॉब कोई मिल रहा है तो वो करो। ये पहले जॉब करते थे, प्राइवेट था, अभी जग, अब ये सरकारी नौकरी चाहते हैं, सम्मान चाहते हैं लाइफ में। तो ये चीज़ आपने देख लिया। और इनके हाथ पर एक एक्स्ट्रा एडिशनल चीज़ क्या है, इनके हाथ पर एक बहुत ज़बरदस्त मरकरी लाइन भी है जो धनागमन को दर्शाती है, मतलब अमीर बनना तय है। इस अवस्था में जातक व्यापार भी कर सकते हैं, लेकिन इनकी इच्छा क्या है, मैं कह रहा हूं ना, आपकी इच्छा क्या है वो ज़्यादा मायने रखता है। तो इनकी इच्छा है यूपीएससी करने की, तो बेशक आप कर सकते हैं, बेशक कर सकते हैं, इच्छा के विरुद्ध कोई कार्य नहीं करना चाहिए। तो ये तो होगी पॉजिटिविटी। इसके बाद और भी पॉजिटिविटी हाथ पर होती है। केवल इतनी पॉजिटिविटी से आप यूपीएससी नहीं कर पाएंगे, आपके प्लैनेट्स भी अच्छे होने चाहिए। अगर आपके ग्रह अच्छे नहीं होंगे तो ये एक नेगेटिविटी है। सिर्फ लाइन का अच्छा होना ज़रूरी नहीं है, ग्रहों का भी अच्छा होना ज़रूरी है, जो ज़्यादा सक्सेस को इंडिकेट करती है ज़िंदगी पर। तो अभी इनके ग्रहों को मैं देखूंगा और बताऊंगा कि इनका ग्रह क्या कह रहा है, इनकी ग्रह कौन सी कहानी कह रही है, उस बात को भी हम देखेंगे और समझेंगे। तो ये जो आपने देख लिया, चलो अभी इनके प्लैनेट्स पर हम देखते हैं। ये इनका दूसरा पिक है। अब देखो इनका क्या है ना, शुक्र बहुत ज़बरदस्त है, मंगल भी बढ़िया है, बृहस्पति भी ठीक है, सैटर्न भी अच्छा है, सन मरकरी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी भी नहीं, बहुत ख़राब भी नहीं। हाँ, सूर्य इनका उभार लिए हुए कंडीशन में, मरकरी थोड़ा दबाव में, इसका उपाय दूंगा मैं। बाकी चंद्रमा इनका बढ़िया है, लेकिन इतना भी गड़बड़ नहीं है कि ये बड़ा अधिकारी नहीं बन सकते लाइफ में, बड़े अधिकारी आराम से बन सकते हैं। अब हम थोड़ा सा गहनता के साथ विचार करेंगे नेगेटिविटी पर। अब देखो इंसान को ना उसकी नेगेटिविटी परेशान करती है, तो आप जितना ज़्यादा हो सके या जितना जल्दी हो सके अपने नेगेटिविटी का उपाय कर लो। क्योंकि क्या होता है ना, जब आप लाइफ में आगे बढ़ते हो तो नाकामयाब होने का वजह होता है कि आप कुछ गलत काम कर रहे हो। मतलब आपको पढ़ना चाहिए तो आप पढ़ नहीं रहे, आपको एक जगह स्ट्रिक्ट रहना चाहिए तो वो आप रह नहीं रहे, आप एमएलएस हैं, कभी ये सोच रहे हैं, कभी वो सोच रहे हैं, कभी ये कर लूँ वो कर लूँ, इस चक्कर में तो डाइवर्ट होते रहोगे ना। तो वो बात आपकी हथेली बता देती है कि व्यक्ति कैसे सोच रहा है, क्या साइकोलॉजी के साथ ये कार्य कर रहा है, कैसे ये कार्य करना चाह रहा है। तो इनके जब हाथ पर मैं नेगेटिविटी को देख रहा हूं तो डिस्टर्ब शुक्र वाला है, जो कि डिस्ट्रैक्शंस को बताती है, एकाग्रचित होने में समस्याओं को बताती है। मतलब जातक कोशिश बहुत करते हैं कि मैं बैठ के पढ़ूं, मैं मेरा मूड स्विंग ना हो, मैं मूड स्विंग होने ना दूं, लेकिन किसी कारणवश इस चीज़ पर नियंत्रण नहीं कर सकते हैं और इनका मूड स्विंग हो जाता है, जिस वजह से एक दुष्परिणाम इसका देखना पड़ेगा कि आपकी नौकरी जो लगेगी ना वो थोड़ी विलंब से लगेगी, क्योंकि जब पढ़ोगे नहीं तो नौकरी कैसे होगी। तो ये एक नेगेटिविटी, हालाँकि सूर्य रेखा बहुत ताकतवर है, इसके नेगेटिव इंपैक्ट को बचाए रखेगी, लेकिन यूपीएससी में एक छोटी भी खामी आपको परेशान कर सकती है। जब आप उतने बड़े जॉब की तरफ अपना नज़र गराए हुए हैं, जब आप उतनी बड़ी सफलता अपने ज़िंदगी पर देख रहे हैं, तो छोटी नेगेटिविटी भी ना आपको परेशान कर सकती है। जब आपको 100 किलोमीटर का रास्ता तय करना है तो एक छोटा सा जख्म भी आपको परेशान कर सकता है। जब कोई रास्ते पर आपको पैदल चलना है 100 किलोमीटर और वो आपको चलना ही है, और एक छोटा सा जख्म आपके पैर में हो गया, आपके लापरवाही की वजह से आपने चप्पल नहीं पहना, आपने जूता नहीं पहना, आपके पैर में तकलीफ हो गया, तो वो 100 किलोमीटर की जर्नी आप नहीं कर पाएँगे, चाहे कितना भी पोटेंशियल आप में क्यों ना हो, क्योंकि आपको तो जख्म हो गया, वो जख्म तो घाव बन जाएगा, घाव बनने के बाद आपको तकलीफ देगा, तकलीफ देगा तो दर्द होगा, दर्द होगा तो चलो एक पोटेंशियल के साथ आप आगे भी बढ़ेंगे तो लेकिन रास्ते में ही रह जाएँगे। तो यूपीएससी 100 किलोमीटर है आपका और आपको रास्ता तय करना है, तो छोटी भी नेगेटिविटी, छोटी भी लापरवाही आपको तकलीफ दे सकती है। तो इसके लिए सबसे पहले उपाय क्या करना है, अपने दिमाग को शांत रखना है, सूर्य को रोजाना जल देना है। बाकी जो आपके कुंडली के हिसाब से सजेस्ट होगा वो और रेमेडी भी मैं बता दूँगा, क्योंकि थोड़ा सा नेगेटिव इंपैक्ट सूर्य के ऊपर आपकी कुंडली में जरूर से पड़ा होगा, जिस वजह से ये समस्याएँ आप फेस कर रहे हैं कंसंट्रेशन इश्यूज के रिगार्डिंग। तो वो उपाय आपको करना चाहिए अगर आपको सफल होना है तो। दूसरी दूसरी नेगेटिविटी वही हृदय रेखा के साथ है। ये प्रॉपर यव तो मुझे नहीं दिख रहा, क्योंकि ये लाइन जो है ना यहाँ से निकले तो ये इमोशंस के लाइन है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं, भावुकता में गलती करते हैं। उसके बाद नेगेटिविटी हल्की फुल्की राहु रेखा है, बहुत ज़्यादा प्रभावी है नहीं। हाँ, इमोशंस बहुत ज़्यादा, ये एक नेगेटिविटी, इस पर थोड़ा आपको नियंत्रण करना है। जुपिटर का यहाँ से थोड़ा दबाव है, तो प्रारंभिक समय में हल्के स्ट्रगल को ये बताता जरूर है। इस बात का परिचय ये चीज़ बता रही है आपके लिए। तो यहाँ पर से आपने देख लिया, जान लिया, समझ लिया। अब भी हम विचार करते हैं थोड़ा आगे। तो चलो जी, ये तो इनकी नेगेटिविटी थे। प्रश्न यूपीएससी को लेकर था, तो मैं तो हरी झंडी दिखा रहा हूँ, बस आपको मेहनत ज़्यादा करना है, आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करना है, और जो भी आपके हाथ पर थोड़ी ही नेगेटिविटी है उसके लिए आपको प्रयास कर लेना है, उसके लिए आपको उपाय जरूर कर लेना है, जिससे क्या होगा ना, योग और आपको बढ़िया नजर आएँगे जिंदगी पर सफलता के। तो चलिए जी, ये तो हो गई। अब इनके प्रश्न थे आगे की जिंदगी कैसे रहेगी, किस आयु में ज़्यादा सफलता मिलने के योग, अब इनके 27 वर्ष की आयु है। तो देखो क्या है ना, बचपन से प्रोग्रेस लाइन तो ठीक था, ठीक ठाक पढ़ाई में होते हैं, एवरेज ही होते हैं, दिमाग तेज होता है लेकिन पढ़ते कम है तो एवरेज ही रहोगे ना। ट्राइंगल से डिग्री पूरे करने के योग थे, ये भी ट्राइंगल से ये योग बने हैं, यहाँ पर से आगे चल रही है। एक तरक्की आपके 20-22 साल के आसपास थी, हाँ भाई ये नहीं नहीं ये तो हाँ बीस इक्कीस साल के आसपास फिर ज़िंदगी ठीक थी। एक दिक्कत आपके मान के चलो 24 वर्ष में थे फिर ज़िंदगी ठीक थी। एक दिक्कत आपके और 27-28 साल के आसपास है, आगे फिर ठीक है। एक आपके 30वें साल के आसपास बढ़िया तरक्की है, 30वें 31वें साल के आसपास बढ़िया तरक्की है। एज तो बड़ा खतरनाक होगा, ये 32 साल में भी है और ये 36 साल, मतलब 36 साल की आयु तक।
ये तैंतीस मान लो, हाँ, छत्तीस साल की आयु तक आपके ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटी रहेगी बहुत ज़बरदस्त। तीस वर्ष से स्टार्ट होगी, इस ग्रोथ वाला समय है, ये ग्रोथ वाला समय है। पूरा जान लगा दो, दम लगा दो, अभी से दम लगा दो। सत्ताईस वर्ष आपका हो ही गया है, बहुत जल्दी आपको सफलता मिलेगी। मे बी वो उनतीस वर्ष भी हो सकता है, तीस वर्ष भी हो सकता है। तीस के बाद गोल्डन पीरियड है, लाइफ में तरक्की के योग को बता रहा है, जिंदगी में परिवर्तन को बता रहा है, पॉजिटिव परिवर्तन को बता रहा है। छत्तीस के बाद हल्की हल्की प्रगति के योग दिख रहे हैं, वो नॉर्मल है। बाकी उसके बाद की जिंदगी बहुत स्मूथ है, मतलब लाइफ लाइन ना बहुत गजब है, उसके बाद कोई टेंशन नहीं, हल्की हल्की यात्राएं ही बनी हुई हैं आपके। मान के चलो पचास वर्ष में, पचास वर्ष के बाद भी लाइफ लाइन बहुत जबरदस्त, मतलब लाइफ लाइन में कोई समस्या नहीं, बहुत स्मूथ। जब इतनी स्मूथ लाइफ लाइन दिखे, एक आपकी देख लो यहाँ पर से, ये आपके पचहत्तर के आसपास की है, लंबी है आयु, बहुत लंबी आयु है, कोई टेंशन नहीं है। तो जब ऐसी लाइफ लाइन तो फिर दिक्कत क्या है। ऐसी मंगल रेखा हो ना तो राहु रेखा का भी साइड इफेक्ट नहीं होता। तो राहु रेखा के भी रिगार्डिंग जो साइड इफेक्ट आपके जिंदगी पर आने थे वो भी नहीं आएंगे। ये भी देखो कितने शानदार, एक से ज्यादा मंगल रेखा, कुछ बड़ा अधिकारी तो बनोगे, प्रशासनिक अधिकारी बनने के योग जरूर है, प्रशासन में जाने का योग जरूर है, IPS बनने के योग है। बस आपको ट्राई करना है, बस मेरी बातों को सच करने के लिए ना आपको जान लगा के मेहनत करना पड़ेगा। क्योंकि देखो जब आप जिंदगी पर कामयाबी की तरफ बढ़ते हैं ना तो बहुत ऑब्स्टेकल आता है। मैंने बहुत बड़े बड़े अधिकारी का हाथ देखा है, रोज ही देखता हूँ, बहुत ऑब्स्टेकल के साथ वो लाइफ में आगे बढ़ते हैं। जिस सुख को आज वो भोगते हैं उसके लिए उनको जी जान लगा के प्रयास करना पड़ता है। आप सोच भी नहीं सकते उनके मेहनत को, आप इमेजिन नहीं कर सकते वो व्यक्ति कितना मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत। तो आपको भी वो मेहनत करना पड़ेगा, आपको भी ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा, क्योंकि बिना प्रयास के लाइफ में कुछ भी नहीं मिलती। तो वो प्रयास तो आपको करना पड़ेगा, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। चलो जी, अब तो इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, इनकी पॉजिटिव नेगेटिव सी बातें थी। तो अभी इनका दूसरा पिक मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये रहा इनका आगे, ये देखो प्रॉपर रूप से स्क्वायर स्पा में मध्य मैच का सफलता को पाते हैं। प्लैनेट्स गद्देदार अवस्था में है, राजयोग कारक हथेली है। लाइफ में सक्सेस के लिए ये लोग आगे बढ़ते हैं, बड़ा महत्वाकांक्षी होते हैं और अपने महत्वाकांक्षी नेचर की वजह से ज़िंदगी पर आगे भी बढ़ जाते हैं। इसमें इसमें कोई डाउट नहीं है। लाइफ में आगे बढ़ने के भी योग थे अपने महत्वाकांक्षी नेचर की वजह से। ये तो मैं आपके हथेली पर से प्रॉपरली देख रहा हूँ। सारे प्लान्स ठीक ठाक कंडीशंस में, राज्यों कारक हथेली, गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है। जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से ज़िंदगी पर पैसे जरूर से आ जाते हैं, ना आने की तो बात ही नहीं है। ये वाली बात हो गई। अभी हम आगे विचार करते हैं, एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, स्ट्रांग तर्क शक्ति, डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन्स है, व्यक्ति डिजायरेबल होते हैं, महत्वाकांक्षी होते हैं, सेकंड फ्रेंच मार्शल है, तो सम्मान की रक्षा जरूर कर पाएंगे। यहाँ से भी देखो बढ़िया आपके लाइन्स है, जो कि अपने ज़िंदगी पर जो भी करते हैं अपने दम पर करते हैं। और ये थोड़े थोड़े हल हल्के फुल्के अंदर से कमजोरी से आ सकते हैं, थोड़ी घबराहट से आने के योग थे, वो बड़ा सामान्य है इस केस में।
घबराहट के योग को ये बताता है, बाकी थंब बढ़िया है तो एक बढ़िया व्यक्तित्व का परिचय कराता है। जातक का शानदार व्यक्तित्व होता है। फिर देखो समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे व्यक्ति, बहुत समझदार, फिंगर के बीच में गैप है तो ये इंडिकेट करते हैं थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के तो आप होते हैं। तो खर्च पर नियंत्रण रखें आप। बाकी देखो फिंगर पर खड़ी लाइन से इंसान दिल के बड़े अच्छे हैं, दिल में किसी के लिए कोई किंतु परंतु नहीं। ये तो मुझे दिख रहा है आपके हाथ पर से थोड़े से थोड़े से दिक्कत के योग तो थे कि थोड़े इंट्रोवर्ट होते हैं, सबसे घुलते मिलते नहीं है। ये टेंड कर अच्छी धार्मिक आशा, सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी हिम्मती और काफ़ी मेहनती है आप। ये टेंड कर अच्छे बिजनेस एबिलिटी है आपके अंदर, बिजनेस करने की बड़ी अच्छी इच्छा होती है। फिंगर काफ़ी लंबे खड़े, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छे स्ट्रेंथ का परिचय कराती है। जातक बहुत अच्छे स्ट्रेंथ के मालिक होते हैं। ये तो हो गई फिंगर की बात, अभी प्लांट्स पर हम बात कर लें। यहाँ आपसे दबाव है, थोड़ा स्ट्रगल लाइफ में रहता है, स्ट्रगल आप फेस भी कर रहे हैं वर्तमान समय में। और आगे मैं देख लूँ आपके हथेली पर तो ये सब कुछ जो ना प्रगति के योग थे। यहाँ पर से कुछ एक स्क्वायर जैसी आकृति जरूर है, बत्तीस वर्ष के बाद अच्छा सुधार, दो लाइन से तो ये लाइन से इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति बहुत परोपकारी होते हैं, सेवाभावी होते हैं। बृहस्पति एक समय के बाद की ठीक है, लेकिन फिर भी इसके लिए उपाय करना चाहिए। एक दार्शनिक सोच को बताता है, ये इनका गुरु बलय है जो यहाँ पर से आपको दिख रहा होगा ये वाला। तो ये थोड़ा सा क्या है ना धार्मिक प्रवृत्ति की तरफ भी इशारा करता है। बाकी माइंड रेखा बहुत अच्छी है, दिमाग के तेज व्यक्ति हैं नो डाउट। और ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, ये भी ट्रायंगल से बहुत ज़बरदस्त। हृदय रेखा अच्छी है, लेकिन बहुत ज़्यादा इमोशनल होने की वजह से जातक थोड़ा सा प्रारंभिक समय में 25-26 वर्ष की आयु तक इमोशनल तनाव में रहते हैं। आगे विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रहा है। बैलेंस काफ़ी अच्छा है, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त व्यक्ति हैं। और हृदय रेखा मस्तिष्क रेखा वैसे बहुत अच्छी है, जहां पर से ये अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी, अच्छी इच्छा शक्ति का परिचय कराती है। ये आपने देख लिया। ये लाइंस जो है ना यहाँ से हल्का जुड़ रहा है, तो ये थोड़ी सी नेगेटिविटी, इंसान काफ़ी ज़्यादा भावुक होते हैं, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है, तो वो नहीं रहना। बाकी यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है नो डाउट। और भाग्य रेखा से पहले मैं देखूंगा डिस्टर्ब शुक्र वाले, ये थोड़ी मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करता है। पहला रिलेशंस में दिक्कत होता है, जातक की ज़िंदगी पर एक इमोशनल तनाव रहता है पच्चीस सत्ताईस वर्ष की आयु तक। बाकी भाग्य रेखा बहुत अच्छी है, छत्तीस वर्ष के बाद भी बहुत ज़बरदस्त दिख रही है, ज़िंदगी के लास्ट तक तो बढ़िया दिख रही है मुझे। तो भाग्य को लेकर समस्याएं नहीं है, आगे भी धन प्राप्ति के योग है। यहाँ से भी देखो भाग्य रेखा बहुत सुंदर है, तो भाग्य रेखा तो बहुत ज़बरदस्त है आपकी। लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया है, तो इंसान बहुत समझदार प्रवृत्ति के, बेसिक नॉलेज अच्छा होता है। सूर्य रेखा बहुत बड़ी है, ये पूरे पुण्य रेखा के रूप से भी कार्य कर रही है, प्रॉपर्टी के योग को ही बता रही है। और सूर्य रेखा वाकई बहुत ज़बरदस्त है आपकी। यहाँ से भी देखो एक और सूर्य रेखा, ये भी एक बहुत ज़बरदस्त सूर्य रेखा। सूर्य रेखा आपके हाथ पर बहुत ताकतवर है। या थोड़े डिस्ट्रैक्शंस के योग, हालांकि कुछ ज़्यादा बिगाड़ नहीं पाएगा, लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ कि UPSC जैसे बड़ी सफलता के लिए ना कोई भी लाइंस कुछ भी बिगाड़ सकती है। छोटा छोटा दिक्कत से भी आपका नहीं होगा जॉब, तो क्या करोगे, तो उसके लिए वो ज़रूरी है। बाकी आगे देख रहा हूँ, यहाँ पर से देखो तो डिस्टर्ब शुक्र वाला ये भी मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को बताता है।
सन मरकरी बहुत अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करता है, स्ट्रांग लाइन्स है, तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं। समझदारी बहुत ज़्यादा है आपकी, बिल्कुल डाउट नहीं है, समझदार बहुत ज़्यादा है आप। आगे अगर मैं देख रहा हूँ तो दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त, हाईली एनर्जेटिक, एनर्जी बहुत ही अच्छा है। प्रशासन विभाग में आप जा भी सकते हैं, बिल्कुल डाउट नहीं। इनको इच्छा भी है प्रशासन विभाग में जाने की, तो जाने के योग भी है। मंगल बढ़िया है, प्रबल है, जहाँ पर से एनर्जी, पराक्रम, डेडिकेशन को दर्शा रहा है, तो हाईली डेडिकेटेड व्यक्ति हैं आप, नो डाउट, बढ़िया मंगल है। फिर देखिए आपका चंद्रमा भी बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पर से देखो लाइन्स है, ये लाइन्स क्या इंडिकेट कर रही है? यात्राओं को, ज़िंदगी पर यात्राओं का परिचय करानी है। चंद्रमा प्रबल होने की वजह से ज़्यादातर की ज़िंदगी पर पैसे की फ्लो अच्छी रहती है। बुध रेखा बढ़िया दिख रही है, एक money triangle के साथ है, पैसा ज़िंदगी पर आएगा। और भाग्य रेखा भी बहुत ज़बरदस्त है, आगे भी भाग्य रेखा चल रही है। सत, एक आपके चौबीस वर्ष में मेजर चेंज था, फिर आपके छत्तीसवें वर्ष के बाद तो कमाल है। उसके पहले भी भाग्य रेखा अच्छी है, पतली है, विजिबल है, जो ज़्यादा को अच्छा फल देती है। स्क्वायर जैसी आकृति छत्तीस के बाद है, प्रॉपर्टी को बता रही है, यहाँ से भी देख लो, प्रॉपर्टी को जरूर बता रही है। बाग जीवन रेखा बड़ी अच्छी, आयु दीर्घायु, दोनों मंगल रेखा बहुत शानदार, बहुत ज़बरदस्त। ये भी देखो आपके शुक्र पर बड़ी अच्छी लाइन है, तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर आगे बढ़ते, आगे बढ़िया कार्य करते हैं। यहाँ पर से देखो तो कुछ लग्जरी के सुख को पाते हैं, कुछ मनी मैनेजमेंट के लाइन से पैसा ज़िंदगी पर आता है, थोड़ा स्ट्रेस से नॉर्मल स्ट्रेस रहता है। बाकी यहाँ पर से देखो तो थोड़े स्ट्रेस के लाइन है, इंसान सोचते जाता है, वो मत किया करो। बाकी ये लाइन्स है तो कहीं ना कहीं बचाव कर रही है, मंगल अच्छा है, पराक्रमी है, बस इसी पराक्रम के साथ आगे बढ़े, ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का प्रयास करें, आने वाला समय आपका बहुत बढ़िया है। तो ये था इनका हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, comment कर दें, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर व्यक्तिगत रूप से मेरे हस्त रेखा दिखाना चाहते हैं और सही जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।